नमस्कार दोस्तों रसोई किचन में आपका स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं दीपा वली एस्पेसल सक्कर पारे इसको बनाने के लिए हमने लिया है दो कप मैदा, एक कप पिसीवी चीनी, हाप कप मिल्क, एक चोथाई कप रिफाइंड इन तीनों चीजों को हम एक बाउल में मिक्स करेंगे चीनी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे चीनी मिक्स हो चुटी है अगर आपके पास खड़ी चीनी है तो आप गरम दूद में मिक्स कर लिजीएगे चली अब हम इसमें डिफाइन डालते हैं इसको भी मिक्स कर लेंगे इसमें से हम आधा गोल रख देंगे इसमें मेदा डालके थोड़ा थोड़ा डोता यार करेंगे सब्सक्राइनास बाकी का मैता भी टाल देंगें थोड़ा थोड़ा करके इसको भी डाल देंगे 10 मिनाट के लिए इसको हम रख देंगे सक्कर पारे का डोग तयार हो चुका है कड़ाई में हमने तेल चड़ा दिया है गैस को अभी हम नहीं जलाएंगे आप सक्कर पारे हैं बेल कर तयार कर लेते हैं एक लोई लेंगे बेल लेंगे देखिए मेरे शक्कर पारे इतने मोटर रहना चाहिए अब इनको हम एक प्लेट में रख देंगे दूसरी डोटी भी हमने बेल लिया है अब हम तेल को गरम कर लेते हैं एक छोटा हम सकर पारा डाल कर देखेंगे देखिए तेल हलका गरम हो गया है अब इसमें हम सारे सकर पारे डालेंगे इतना ही हम को चाहिए गरम जितने आ सकते हैं उतने हम इसमें डाल देंगे अब हम सकर पारां के तल लेंगे अब शकर पारे हमारे पक चुके यह उनको निकाल लेंगे जिए कितने बढ़ी के पके हैं बाकी के सुवर परे डाले दे रहे हैं आगरी लोई हमारी बची है इसको भी हम बेल लेते हैं चलिए इसको भी बेल कर स्यार कर लेते हैं इधर हमारे कड़ाई में पीता रहे हैं देखिए कितने बढ़िया हैं इंगो मैं बिल्कुल दीमी याज भी पका रही हूं आज पर पर देखिए कितने बढ़ियां बने इसको बढ़ियां देखिए इसको भी हुआ ज़रूर था क्वार फिर कितने बढ़ियां बने इसको बढ़ियां तो जरूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, देखने के लिए धानेगा